Shah Rukh Khan,
आपका जो मिशन है अंदर, आप समय का सदुपयोग कैसे करते हैं, जो फ्यूचर में मेहनत कैसे करते हैं, वो Varun Dhawan में कूट कूट के भरी हुई। एक दिन रणवीर सिंह उठे बोले राजपाल हम बदल गए। <laughs> एक ऐसी फिल्म हो जिसमें रजनीकांत साहब और राजपाल दोनों में लीड, वो उसका जरूर मतलब मैं इंतजार कर रहा हूँ।
कमाल होगा।
रोड ट्रिप के लिए तो विजय राज हो या फिर संजय मिश्रा। हाय दोस्तों, मैं हूँ राजपाल और आप देख रहे हैं अनफिल्टर्ड बातें आशीष के साथ।
अगर आपके पास ट्रुथ सीरम हो, किसी से कुछ सच उगलवाना हो, इनसे क्या उगलवाओगे? सबसे पहले अमिताभ बच्चन,
आपकी धैर्य का राज,
सलमान खान,
आपका एटीट्यूड का राज,
Shah Rukh Khan.
आपका जो मिशन है अंदर, आप समय का सदुपयोग कैसे करते हैं, समय को कैसे आप 24 घंटे में निकालते हैं।
इनसे अगर कुछ आपको स्टील करना हो, चुराना हो, तो Shah Rukh Khan से क्या चुराओगे आप?
प्रेरणा,
Akshay Kumar से,
बॉडी फिटनेस,
Varun Dhawan.
मेहनत और जो फ्यूचर में मेहनत कैसे करते हैं वो Varun Dhawan में कूट कूट के भरी हुई है।
एक दिन आप उठो और आप देखो कि आप रणवीर सिंह में बदल गए हो, क्या करोगे आप?
हम्म नहीं, एक उल्टा हो सकता है, एक दिन रणवीर सिंह उठे बोले राजपाल हम बदल गए।
<laughs> सबसे नंबर वन लिस्ट पे आपके विश लिस्ट में कौन सा फिल्म मेकर है जिसके साथ काम करना चाहते हो?
मैं, मैं लगभग बॉलीवुड के लगभग सभी पुरा ओल्ड गोल्ड और लेजेंड और न्यू, लगभग सभी इसके साथ काम करना चाहता हूँ। किया है, लेकिन एक चुनना चले तो एक ऐसी फिल्म हो जिसमें रजनीकांत साहब और राजपाल दोनों में लीड, वो उसका ज़रूर मतलब मैं इंतज़ार कर रहा हूँ कि एक रजनी सर के साथ में एक फिल्म ऐसी हो जो मतलब प्रॉपर दो मतलब प्रॉपर लीड करने का उनके साथ मौका मिले तो शायद मज़ा आएगा।
कमाल होगा। अगर रोड ट्रिप प्लान कर रहे हो और इंडस्ट्री के दो फ्रेंड्स को अपने साथ ले जाना हो, किसको ले जाओगे?
एक तो हंड्रेड परसेंट वाइफ को ले जाना पसंद करूँगा कि वह अच्छी मार्गदर्शक है, अच्छा इंतज़ाम सब मतलब बगैर आ? और I think बेटी बेटीज।
और इंडस्ट्री से अगर कोई दोस्त ले जाना हो तो?
तो उसमें बहुत सारे लोग हैं, लेकिन हमें लगता है कि ज़्यादा समय रोड ट्रिप के लिए तो विजय राज हो या फिर संजय मिश्रा हो या नवाज भाई हो, ये क्योंकि इनके साथ कंटिन्यूटी में पिछले बहुत सालों से है, तो इनमें से कोई एक मिल जाए तो रास्ता बहुत, या हेमंत पांडे हों, ये अपने सब ऐसे, क्योंकि बातचीत भी होती चले।
किस चीज़ पे आपको गुस्सा आता है?
किस चीज़ पे गुस्सा आता है, सही चीज़ कम्युनिकेट ना हो।
लास्ट में अगर कोई ऐसा कोई आ, पहले तो ये कोई स्टार है जिसने जिसको देख के आप स्टार स्ट्रक फील किए हो कभी?
चार्ली चैपलिन साहब।
बुक लिखी जाए तो उसका टाइटल क्या होगा?
Hundred days of my life.
सिर्फ सौ दिन?
हाँ, जिसने पूरा ज़िंदगी उसमें आ जाएगी, हंड्रेड डेज में ही पूरी ज़िंदगी आ जाएगी।
Thank you so much Rajpal भैया, आपसे जब भी बात करते हैं ना तो ऐसा वो समय बन
लेकिन आपने अच्छा क्वेश्चन पूछा ये कि अगर किताब लिखी टाइटल क्या है, ये पूरा ये ये टाइटल इसी पे ही लिखवाना चाहूँगा।
बिल्कुल, और वो लोग पढ़ेंगे भी बड़े चाव से। और जितना आपसे बात करते हैं ना ऐसा लगता है कि वक्त के पैमाने में उसको बांध नहीं सकते, वो फ्री फ्लो होना चाहिए, जैसा आप हो अपने आप को छोड़ देते हो, चाहे वो डन <laughs> डन।
एक दिन रोड ट्रिप पे चलते हैं अपन अपन पूरी टीम के साथ और करते हैं। बाकी
तो इतने सारे जो आपके चाहने वाले हैं उन फैंस को क्या कहना चाहोगे?
बस आप लोगों का प्यार जितना मिला है, कभी अभिनय के माध्यम से, कभी इंसानियत के माध्यम से, कभी मीम के माध्यम से, पूरे देश दुनिया ने जितना आपने प्यार किया है, 207 कंट्री को मैं तहे दिल से नमन करता हूँ कि आप नहीं होते तो राजपाल तो हंड्रेड परसेंट नहीं हो, होते। राज आपको अगर बनाया है, राजपाल को अगर बनाया है तो आपने बनाया है और ऊपर वाले की ब्लेसिंग ने बनाया है, माता पिता गुरु के आशीर्वाद ने बनाया है। सब कुछ अच्छा है, वो आपका है। खूब आगे बढ़िए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और ज़िंदगी को मज़े के तरीके से चलते जीते रहिए।
आपके जो फैंस हैं ना बहुत लॉयल हैं आपके लिए, इतने आप मतलब हर दिन आप जब देखो ना तो आप खोलोगे तो आपका कोई ना कोई मीम निकल आएगा, कोई डायलॉग निकल आएगा, चाहे कोई स्थिति हो, पॉलिटिकल स्थिति हो,
हमसे एक डायरेक्टर द सन का डायरेक्टर जो रूपेश पाल जी हैं, वो पूछ रहे थे कि ही इज़ फ्रॉम साउथ, तो बोले राजपाल भाई आप एनर्जी कहाँ से लाते हो? तो मैंने कहा कि ये एनर्जी हमारी नहीं, ये हंड्रेड परसेंट ऊपर वाले की ब्लेसिंग और आशीर्वाद और जनता की पॉजिटिव ऊर्जा ने ही मुझे यहाँ तक एनर्जी दी है। सब कुछ फैंस का ही है।
वो हमेशा रहेगा, जनता का प्यार और कारवां बढ़ता ही रहेगा।
Thank you, thank you, thank you.
Thank you so much भाई, उम्मीद करते हैं थोड़ी बहुत बात आपको ठीक लगी हो हमारी। <laughs>
नहीं नहीं, बहुत अच्छा लगा। और मैं तो बहुत सारे फैंस से ये माफ़ी भी मांगना चाहता हूँ कि मैं साढ़े सात सौ करोड़ लोगों में ईच एंड एवरी वन के साथ में जफ्फियाँ डाल के सेल्फी खिंचवाना चाहता हूँ। कभी कभी मिल जाते हैं तो हमें दिखता है कि भीड़ के माध्यम से कि लोग चाहते हैं कि सेल्फी खींचे, लेकिन नहीं हो पाता है, पॉसिबल नहीं होता है। तो जिनके साथ सेल्फी खींची वो भी मेरे खास, और जिनके साथ सेल्फी नहीं खींची वो भी मेरे दिल के पास। बहुत love you all, respect you all.